बिस्मिल्ला रह्मान रॉराहिम नाजी मैं डॉक्टर जासराफटाब और एक नहीं प्रोग्राम के साथ आपकी हिद्न में हादर है आज मैंने आपको एक स्टोरी बतानी है बलोचिस्तान से है कि एक वेटरिनरी डॉक्टर डॉक्टर अनायत बलोच अनायत चैवला कैसे बना लेकिन इससे पहले मैंने जिकर करना है सिंध गवर्मेंट का आजकल सिंध का मैकमा लाइफस्टाक बड़ा मुखरक हुआ हुआ है और इसकी एक्टिविटी के पीछे वहां के मिनिस्टर लाइफस्टाक एंड फिशरित अबदुलवारी पताफी का तालुक है जो आजकल सो के लिए as a media person दर्सा करते थे अब हमें regular basis पे वहां के activities का भी पता चलता है और जब वह मुनिस्टर साब active ड़ते हैं और वह अपनी चीजें मीडिया से share करते हैं तो definitely उससे एक नए दोर का अगाज हुआ है जिसमें हमें ये पता चल सकता है कि ये महकमा कर क्या रहा है और ज जहां पे कहीं कोई गल्ब चीज हो रही हो तो उसको क्रिटिसाइज करना ताके चीजें बहतर हो ने आजर में बताता चानू के मैकमा लाइस्टाक सिंध ने अभी mobile veterinary dispensaries या mobile veterinary units का भी अगास कर दिया है इसके लिए गाडियों की ब्रेंडिंग की गई है जिसके लिए हलक सबस और हलके नीले रंग में गाडियों का कलर किया गया है जित पे जारों की मुखली तस्वीरें लगाई गई है और जिस तरह आपने ये पीले रंग की mobile veterinary dispensaries देखी उसी तरस पर मैकमा लाइस्टाक सिंध ने भी ये dispensaries चलाने का सिलसला शुरू किया है इन dispensaries का मिनिस एक सिंध की लाइस्टाक एक्सपो उसके दुरान इसको इनावुडेट किया जाएगा नाजरीन इसके अंदर जो बड़ी इंपोर्टन चीज है के मैकमा लाइस्टाक ने अपने अभी जो अवेलेबल रिसोर्सिस है उसके अंदर रहते हुए ये प्राजेक का आगास गया इसमें पंजाब की तरह से कोई अलग बजट या नई गारियां तो नहीं लाई गई गई जो पहले से अवेलेबल चीज़ें उन्ही को और जो पहले से अवेलेबल गारियां उन्ही की ब्रैंडिंग की जाएगी और फिर उसी डिसोर्सित में रहते हुए इनसे फाइदा पार्टमेंट्स को अभी अपने सर्वस डिलिविरी सिस्टम को मुबायल करना चाहिए इसके लिए जो है बहतर होगा कि आप लोग जो एक स्टैटिक इंफरस्ट्रुक्चर है उसको उससे हटते हुए और उसको आइसता आइसता कही और यूटलाइज करते हुए अपनी सर् जानवर का खुए बिमारी भी पला रहा है और उसका यहां पर लाने का भी चुके कोई इंतजाम नहीं है तो उसमें डैफिनेटली एक डिफिकल्टी आती है तो इसमें मॉबायल सिस्टम में आपकी गारी उस जोन के अंदर अपनी सर्वस इस पर वाइड करें फार्मर्स के पे पीछे बैक अप पे आपके पास मोटर साइकले मजूद हो जहां पे स्टाफ एमर्जंसी केसिस को हैंडल कर सके या किसी को फोलो अप देना हो तो उस सुरत में वह अपनी सर्वस इस महाया कर सके इसमें पंजाब के अंदर जो मॉबायल वेटरी डिस्पेंसरी चलाई ग बहुत जरूरी होगा कि आप इसको एक पाइलट के तोर पे एक डिस्टिक पंजाब का ले ले और एक डिस्टिक सिंद का ले ले और उसको हंड़र परसंट एक्टी टू हंडर परसंट आप मॉबायल पे ले जाएं और वह चेक करेंगे आपको से महां से क्या रिजट लेते है जब आप जब आप्की गाडी करती है और आप यह फुट फार्मर के पास जाते हैं तो डेफिनली आपको फार्मर के असल मसायल क vem पता चलता है और फिर जो यह आपके पास intimacy's होती है उसका भी आप साथ में सेश होंचती है और वह जो एक यह concept होता है ना कि ghost hospitals का या कागली कारवायों का तो फिर उससे हम निकल कर अपने governance system को बहुत बेतर कर सकते हैं. पंजाब को भी चाहिए के यह अपने जो mobile unit sign को बढ़ाएं और चुके यहां पर गाड़ी अवेलेबल हैं और यहां पर experience भी मजूद है तो यहां पर budget भी मजूद है और यहां पर project पहले चल भी चुका है तो इसको यह आइस्ता आइस्ता अपने mobile system पे लेकर आएं सारे system को त static infrastructure से थोड़ा बाहर निकल सके हैं नाजरीन इसी अबाले से हमने बात करनी है डेरियन कैटर फार्फार्म असोसियेशन पाकिस्तान के सजर शाकर उमर गुजर साहब से अस्लाम लेकुम शाकर साहब शाकर साहब यह आज कल आपके minister जो हैं सिंद के बड़े active हैं और उनकी activities हम हम तक पोंचती हैं तो यह थोड़ा kindly बताइए का कि यह सिंद में क्या हो रहा है और यह जो mobile units का सिलसला शुरू किया जा रहा है सिंद में क्या इससे कोई फाइदा होगा और दूसरा यह भी kindly बताइए का क्या यह सिर्फ मीडिया में रहने तक ही महदूत रहा जा रहा है य मुझे फार्मर्स की आवाज को आपने जैनल पर जगा दी तो मैं यह समझता हूँ मैं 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 लाइव स्टार्क सिंद के अवाले से जिन्पटी में पहली मर्तबा यह कुछ होने जा रहा है और जो यह mobile dispensary हो चला जा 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 रहा हूँ कि मैं यह समझता हूँ कि मैं चला मैं अपने होने का एहसास दिला दिया है और मैं एक बात फोरवी कहूंगा कि कभी ऐसा नहीं रहा कि महक्माई यह सिंद का कई जिकर आया हु मीटिया पर है पहली मर्तबा रोजा ना कोई ना कोई ना कोई खबर मीडिया प्यार ये मिनिस्ट्र साब के कुछी तो मैं ये समझता हूं कि सिंध की अपने पूरे मुल्क की खालत बदलने जा रही है और मैं आपके चैनल के तवस्ट से मैं ये भी तरफास करेंगा मैं अलाज जिनके जितने भी अरबा भी अख्तियार है मुझीर आलस समेट अपने पिक्ताफी साब के काम को शेयर करेंगा और उन से ये रिक्वेस्ट करेंगा कि जो पुछले चार साल मैं लाइव उस्टाफ पंजाब में जो काम्यगया हासिल की है हमारे पास वो मशहन रा है हम उसे फालो करेंगे बहुत जल्दी तरफ्ट करेंगे और पाकिस्तान की तरफ्टी उन लाइव उस्टाफ की तरफ्टी से मशूनिथ है और उस तरक्की का रास्ता हमें बता दिया गया बस हमें उसे फॉलो करना है तो उमीद करता हूं मैं इसी तेजी से जिसके दिन बारी पिक्ताफिक साथ के हामें से काम शुरू हुआ है रफ्तार से दूगनी रफ्तार में इंचाला चलेगा अगर वो फैक्टी लाइविस्टा मेडिया एक्टिविटी तक महदूत नी रगी बलके फार्मर्स के जो असल इशुद हैं उनकी जानब भी तबज्जो दी जाएगी अभी कुछ दिन कबल ये शातर उमर साहब और इनके डालीकेशन की मीटिंग भी हुई है मिनिस्टर साहब ले जिसमें को यकीन तहानी करव इसको चीजों को बहुत इंप्रूब्मेंट की जरो होता है आपका जो एक्स्टेंशन का सवर डिलिविडी सिस्टम है इसको सही महनों में इसको रिवाइस करना पड़ेगा और इसके अंदर चीजें बेदर करनी पड़ेगी इसके साहथ अगर मैकमा लाइस दो काम कर ले ए एक तो आप वेक्सीन को एंशोर करते कि आपका हर एनिमल वेक्सिनेट हो ताके अगर बिमारी का कहीं हमला होता है तो उसके पहले इंसलामात मजूद हो और जैनर को बिमारी उसे बजाया जाते है और दूसरा आप यहां पे जो ब्रीडिंग है उसकी सर्विसी को इंप्रू सैंटी के जो डिजिस्टार है उनोने पंजाब के जो डिडिंग से साबफ के रिजिस्टार आ यह उसे मुलाकात भी की तो इसमें जो उसकी तफिलां की आप से शेर किलेंगे लेकिन इसमें बहुत जरूरी है कि आप अपने ब्रीडिंग को और व ran trabaj hecalled हुए हूं कर लें और और लो फार्मर तक जो आपके डॉक्टर्स है वो पहुंचे और चेक करें कि जहां कहीं हॉस्पिडल मजूद हैं क्या वह बाके मजूद हैं और जो सर्वेसी दी जाती रही है क्या हुआ हुआ है अगर मिनिस्टर साहब ने यह लाइव स्टॉक सेक्टर पर तवज्ज़ देन और हाकेकी मैनों में लाइस्टॉक सेक्टर पहुंचाए गा और महकमा लाइस्टॉक सिंधस अपने वकार को मुस्त racing के अंदर और जो सही falsch हमें farmers तक अपनी services पहुंचाएगा नाजरीन यहां पर हमने break लेनी है break के बाद वापस आएंगे तो हम बात करेंगे meat export पर के यहां पर कौन से मसाइल है और meat export को हम किस तरह improve कर सकते हैं कर दो हम भी लापस आए कर दो करो हम जाएगा है